राजनीति हो या फिर खेल, फिल्म इंडस्ट्री हो या फिर बिजनेस का क्षेत्र, हर क्षेत्र में गुर्जर जाति अव्वल रही है और अपनी जाति का लोहा मनवाती आई है। आज इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं क्रिकेट जगत की वो गुर्जर हस्तियों के बारे में इंफॉर्मेशन जिन्होंने पूरे देश में अपना लोहा मनवाया है। जानने के लिए कौन है वो गुर्जर खिलाड़ी, जुड़े रहिए लास्ट तक हमारे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad। पहले नंबर पर हैं भुवनेश्वर कुमार गुर्जर। अब वो किसी पहचान के मोहताज नहीं है, इनको शायद ही ऐसा कोई होगा जो ना जानता हो। भुवनेश्वर कुमार गुर्जर का जन्म गांव लुहारली में, जिला बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश में 5 फरवरी 1990 को हुआ था। भुवनेश्वर कुमार की शादी 23 नवंबर 2017 में नुपुर नागर से हुई थी, जो कि मेरठ जिले के गांव भिंडवाड़ा मवाना से हैं और मेरठ के गंगानगर से हैं। इनके पिता का नाम है किरणपाल सिंह और माता का नाम है इंद्रेश सिंह। और भुवनेश्वर कुमार गेंद में विकेट के दोनों तरफ स्विंग करने में माहिर हैं, जिसके कारण वो भारतीय क्रिकेट टीम के एक प्रमुख गेंदबाज हैं। उनके बिना भारतीय क्रिकेट टीम अधूरी सी लगती है। भुवनेश्वर कुमार ने अपना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट जीवन 2012 में भारत पाकिस्तान के 2020 सीरीज से शुरू किया था। दूसरे नंबर पर हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, वो अंडर 19 वर्ल्ड कप 2018 में अपनी अलग ही छाप छोड़ चुके हैं। उन्होंने बड़े-बड़े बल्लेबाजों को पानी पिलाया है। इनका नाम है शिवम मावी। जी हाँ, शिवम मावी गुर्जर एक भारतीय क्रिकेटर हैं। दिसंबर 2017 में इनका चयन 2018 आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट विश्व कप के लिए भारतीय अंडर 19 क्रिकेट टीम में हुआ। इनका जन्म 26 नवंबर 1998 को नोएडा में हुआ था और ये दाहिने हाथ से बल्लेबाजी और गेंदबाजी करते हैं और ये हरफन मौला खिलाड़ी के रूप में जाने जाते हैं। इसी बीच 2018 इंडियन प्रीमियर लीग की नीलामी में इन्हें कोलकाता नाइट राइडर्स ने 3 करोड़ में खरीदा था। मावी का ये पहला इंडियन प्रीमियर लीग भी था। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर आते हैं पाकिस्तान के मुदस्सर गुर्जर। 21 साल के मुदस्सर लाहौर के रहने वाले हैं। ये बेहद गरीब परिवार के हैं। मोहम्मद मुदस्सर की फीट अगर हाइट की हम बात करें तो 7 फीट 6 इंच है। इस तेज गेंदबाज की खोज लाहौर कलंदर्स ने की थी। लाहौर कलंदर्स अधिकारियों के मुताबिक फ्रेंचाइजी हमेशा उभरती हुई प्रतिभा को मंच मुहैया कराने के लिए तैयार है और मुदस्सर एक अनोखी प्रतिभा है। कुछ फेमस कोच और ट्रेनर्स के मार्गदर्शन में गेंद के साथ अपने हुनर को और निखारने के लिए मुदस्सर पिछले साल लाहौर से कलंदर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम में शामिल हुए थे। बेहद ज्यादा हाइट होने के चलते मुदस्सर कुछ फिटनेस इश्यूज को फेस भी करते हैं, लेकिन ये सुनिश्चित करने के लिए वो उन पर काम कर रहे हैं कि इससे खेल में उनके करियर को नुकसान ना पहुंचे।
इस लिस्ट में नंबर चार पर नाम आता है भारत और दिल्ली के तेज गेंदबाज परविंदर अवाना का। अवाना ने 9 साल तक दिल्ली का प्रतिनिधित्व किया था और 2012 की घरेलू श्रृंखला में इंग्लैंड के खिलाफ भारत के लिए दो टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेले, लेकिन विकेट हासिल करने में नाकाम रहे थे। ये तेज गेंदबाज 2012 से 2014 तक तीन सत्र किंग्स इलेवन पंजाब की ओर से आईपीएल खेल चुके हैं। अवाना ने बासठ प्रथम श्रेणी मैचों में 29.23 की औसत से एक सौ इक्यानवे विकेट चटकाए थे। इस लिस्ट में पांचवें नंबर पर नाम आता है भविष्य गुर्जर का। ये भी क्रिकेट की दुनिया में उभरते हुए नए सितारे हैं। आपको बता दें कि भविष्य गुर्जर राष्ट्रीय अंडर 14 क्रिकेट टीम में राजस्थान की टीम की तरफ से खेल चुके हैं और मलेशिया में टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी भारत का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। इनके पिता आरसी मेमोरियल शिक्षण प्रशिक्षण कॉलेज के प्राचार्य डॉक्टर विकास गुर्जर हैं और आपको बता दें कि भविष्य गुर्जर मारवाड़ जंक्शन के पूर्व विधायक और फिल्मकार डायरेक्टर भैरव सिंह गुर्जर के पौत्र भी हैं। और इस लिस्ट में आखिरी नाम आता है शोएब अख्तर का। जी हां, जो कि एक पाकिस्तानी मुस्लिम गुर्जर हैं। शोएब अख्तर का जन्म 13 अगस्त 1975 को पाकिस्तान के पंजाब राज्य के रावलपिंडी शहर में हुआ था। शोएब अख्तर का जन्म एक मुस्लिम मध्यवर्ती परिवार में हुआ था और इन्होंने अपने क्रिकेट करियर में काफ़ी ऐसे रिकॉर्ड्स बनाए हैं जो किसी भी गेंदबाज के लिए तोड़ने आसान नहीं हैं और उनके जैसा गेंदबाज शायद ही कोई दूसरा पैदा हुआ होगा। उनके जैसी गेंदबाजी करने आसान बात नहीं है, लेकिन उनके जैसा गेंदबाज अब तक पैदा नहीं हुआ है। शोएब अख्तर ने अपने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में काफी शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की शुरुआत उन्नीस सौ सत्तानवे में की थी। तो ये थे वो हरफन मौला क्रिकेटर्स जो कि गुर्जर जाति से आए और जिन्होंने अपने खेल का डंका पूरे देश और दुनिया में बजाया। कैसे लगी आपको हमारी रिपोर्ट? कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और ऐसी ही और रिपोर्ट्स के लिए देखना ना भूलें rajasthan samvad. नमस्कार। बड़ी राजनीतिक पार्टी का टिकट चाहते हैं
और उस टिकट से जीतकर नेता बनने का भी इच्छा रखते हैं,
लेकिन प्रचार के लिए अभी भी वार त्योहार के पोस्टर बनाने का पुराना तरीका ही अपना रहे हैं।
राजनीतिक प्रचार के लिए पोस्टर हुआ पुराना, वीडियो इंटरव्यू का है जमाना।
राम मीडिया वर्क्स आपकी राजनीतिक प्रोफाइल को पावरफुल बनाने के लिए लाए हैं स्पेशल डिजिटल पैकेज,
जहां प्रदेश के लाखों सब्सक्राइबर्स वाले डिजिटल चैनल के रिपोर्टर, कैमरामैन लेंगे आपका इंटरव्यू।
और वो उन चैनल्स पर प्रसारित होगा जिन्हें पहले से लाखों लोग सब्सक्राइब किए हुए हैं और जिनके करोड़ों में व्यूज है।
तो छोड़िए पुराने तरीके, अपने इंटरव्यू, कैंपेन्स और इवेंट को कीजिए जमे जमाए चैनल्स के जरिए वायरल।
ज्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक कीजिए।